तो आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी class 8 science सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 12 के पार्ट सेकंड को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। और यार अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट फर्स्ट की वीडियो को नहीं देखा है तो जाओ माय फ्रेंड्स यार एक बार उसको देख लो, समझ लो, फिर यहाँ पे आना, ठीक है। तो यार आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यहाँ से। तो यहाँ पे कहता है the force required to overcome friction at the instant an object start moving from the rest is measured of a static friction. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी को बताता है कि भाई जितनी फोर्स की हमें ज़रूरत होती है आपके फ्रिक्शन को मतलब कि हटा के वहाँ से आपके ऑब्जेक्ट को आके चलाने के लिए, उसको हम कैसे मापते हैं, यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन मापते हैं। फिर कहता है on the other hand the force required to keep the object moving with the same speed is a measured of the sliding friction. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई अब मानो यार एक काम करता हूँ मैं इसको समझाता हूँ आपको। अब ये देखो, मानो आपका कोई ऑब्जेक्ट है, स्टार्टिंग में आपको कितनी फोर्स यहाँ पे चाहिएगी उस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे मूवमेंट कराने के लिए, वो तो है गाइज यहाँ पे आपका स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। उसके बाद अब मानो आपने इसको 60 की स्पीड से यहाँ पे चला दिया, अब इसको आपको 60 की स्पीड से चला ही, ही रखना है, उसके लिए आपको कितनी फोर्स चाहिएगी उसको हम यहाँ पे कहते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन, ठीक है माय फ्रेंड्स। फिर कहते हैं when the box start sliding the contact point on its surface do not get enough time to lock into the contact point on the floor. कि भाई बेसिकली होता क्या है कि एक बार आपके ऑब्जेक्ट ने स्पीड में मूव करना स्टार्ट कर दिया तो जितना स्टार्टिंग में आपका लॉकिंग होती है ना अच्छे तरीके से इनके बीच में, वो आपकी अब नहीं हो पाई क्योंकि ये बहुत स्पीड में आपका आगे जा रहा होगा। फिर कहते हैं so the sliding friction is slightly smaller than the static friction. इसलिए हम कह सकते हैं कि जो आपका स्लाइडिंग फ्रिक्शन है वो स्टैटिक फ्रिक्शन से आपका थोड़ा सा नीचे ही होता है। को क्या नीचे होता है आपका स्लाइडिंग फ्रिक्शन, ठीक है माय फ्रेंड्स। तो अब आगे कहता है and you find it somewhat easier to move the box already in motions than to get it start. अब यहाँ पे कहते हैं इसलिए कोई चीज़ स्टार्ट करने के कंपैरेटिव में स्टार्ट की हुई चीज़ को चलाने में हमें थोड़ी सी यहाँ पे इजी महसूस होती है, वो इसलिए होता है, ठीक है। बाकी चलो माय फ्रेंड्स अब आपको आगे बताते हैं फ्रिक्शन आर नेसेसरी इवल, कि भाई जो फ्रिक्शन होता है बहुत ज़रूरी होता है। चलो यार अब इसके बारे में आप सभी को बता दूं। अब कहते हैं recall now some of your experience, it is easier to hold a kulhad, earthen pot और अ ग्लास टम्बलर। अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी को कहते हैं कि भाई आपको क्या इजी लगता है पकड़ने में, एक आपका जो घड़ा होता है, मटका जिसको हम कुल्हड़ी भी बोलते हैं वो, या फिर गाइज आपका कोई glass tumbler. Suppose the outer surface of the tumbler is greasy और has a thin layer of cooking oil on it. अब यहाँ पे कहते हैं कि मानो ग्लास का कोई आपका बर्तन है, उसकी जो ये बाहर की सरफेस होती है ना आपकी, ये वाली बाहर की, ये वाली, इसके ऊपर आपका ग्रीस वगैरह या फिर कोई चिकना पदार्थ यहाँ पे लगा हुआ है, तो किसको पकड़ने में आपको यहाँ पे ज़्यादा इजी होगी। फिर यहाँ पे कहता है Just think, would it be possible to hold the glass at all if there is no friction. अगर मानो आपका ये ग्लास है, इसके साइड में कोई फ्रिक्शन की चीज़ है ही नहीं, आई मीन कोई इरेगुलरिटी यहाँ पे है ही नहीं, तो क्या आप इसको पकड़ पाओगे? तो जी नहीं, बहुत मुश्किल होगी हमें इसको पकड़ने में। फिर कहते हैं recall also how difficult it is to move on a wet muddy track और वेट मार्बल फ्लोर। अब यहाँ पे कहते हैं कि आप इस बात को भी इमेजिन करके देखो कि भाई जहाँ पे आपकी बहुत चिकनी मिट्टी होती है, फिर बारिश हो जाती है तो वो गीली हो जाती है, उसके ऊपर चलने में हमें कितनी प्रॉब्लम आती है, कि हम चल पाते हैं। और जो गाइस आपके पत्थर का फर्श होता है, आई मीन मार्बल का जो फर्श होता है आपके घर में, उसके ऊपर अगर पानी वगैरह गिर जाता है तो क्या हम उसके ऊपर ईजिली चल पाते हैं या फिर नहीं चल पाते। फिर कहते हैं can you imagine being able to walk at all if there were no friction. अगर मानो कि भाई यहाँ पे आपका फर्श है, इसके ऊपर आप चलने वाले हो, ठीक है, और यहाँ पे कोई फ्रिक्शन है ही नहीं आपके पैरों और फर्श के बीच में, तो क्या आप चल पाओगे? तो जी नहीं, चल नहीं चल पाएंगे हम। फिर कहते हैं you could not write with pen or pencil if there were no friction. When your teacher is writing with chalk on the blackboard, its rough surface rubbed off chalk some particles while stick to the blackboard. अब my friends यहाँ पे आप सभी को बताते हैं कि भाई बेसिकली क्या होता है कि जो आपका टीचर आपको क्लास में पढ़ाता है ना ब्लैक बोर्ड के ऊपर चौक की हेल्प से, तो यार वो भी आपको यहाँ पे नहीं पढ़ा पाएगा अगर फ्रिक्शन नहीं होगा आपके बोर्ड और आपके चौक के बीच में, क्योंकि यार इसी वजह से आपका जो टीचर होता है वो लिख पाता है। फिर कहते हैं if an object start moving it would never stop if there were no friction. अगर मानो माय फ्रेंड्स आपका कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे चलना स्टार्ट कर दे और फिर जो उन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच में मतलब कि जहाँ पे कॉन्टैक्ट आ रहा है वहाँ पे फ्रिक्शन ही नहीं हो, तो वो ऑब्जेक्ट आपका कभी भी नहीं रुकेगा, वो हमेशा चलता ही रहेगा। फिर कहते हैं had there been no friction between the tyres of the automobiles and the road they could not be started और स्टॉप और turn to change the direction of motion. और यहाँ पे कहते हैं कि अगर वहाँ पे फ्रिक्शन ही नहीं है तो वो अपनी जो मोशन की डायरेक्शन है उसको डायरेक्शन को भी नहीं चेंज कर पाएगा। You could not fix a nail on the wall if tie are not without friction, no but building could be constructed. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई अगर मानो जो वहाँ पे जिस दीवार के अंदर आपको कील को ठोकना है वहाँ पे आपका बिल्कुल भी फ्रिक्शन नहीं है तो आप वहाँ पे कील भी नहीं ठोक पाओगे माय फ्रेंड्स, आपको बहुत प्रॉब्लम आएगी इस चीज़ में भी। चलो यार अब आपको आगे कुछ और एग्जाम्पल्स देते हैं। फिर कहते हैं on the other hand friction is an evil, कि भाई अगर हम आपको दूसरे जगह बताएं अब तो आप जान चुके कि भाई फ्रिक्शन के कितने फ़ायदे हैं, फ्रिक्शन क्यों हमारे लिए ज़रूरी है। लेकिन चलो यार अब हम आपको फ्रिक्शन के दुख बताते हैं, यानी कि वो ईविल एक बुराई की तरह यहाँ पे कैसे काम करता है। तो कहता है It wears out the material whether they are skivers, ball bearing or the soles of the shoes. You must have seen worn out strip of foot over bridges at the railway stations. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी को कुछ बातें बताते हैं और कुछ ही बातें यहीं पे भी बोलते हैं। कहते हैं friction can also provide heat. Vigorously rubbed your palms together for a few minutes. How do you feel when you when you strike a matchstick against the rough surface, it catches fire. अब माय फ्रेंड्स देखो यार यहाँ पे क्या समझाना चाहते हैं। यहाँ पे आप सभी को बताना चाहते हैं कि भाई बेसिकली होता है क्या है कि भाई अभी आपकी रेलवे ट्रैक से मानो रेल की पटरी है आपकी, इसके ऊपर आपकी रेल चलती है, तो यहाँ पे आपके रेल के टायर्स होते हैं, आप सभी को पता है। तो यहाँ पे कहते हैं कि भाई फ्रिक्शन की वजह से आपने बहुत बार यहाँ पे चिंगारी आती हुई देखी होगी गाइस इस वाले पॉइंट पे। एक मिनट में कलर चेंज करता हूँ, एक मिनट ये करते हैं। जो ये वाला आपका पॉइंट रहता है ना माय फ्रेंड्स, ये वाला पॉइंट, यहाँ पे आपने चिंगारी आती हुई देखी होगी बहुत टाइम पे, जो कॉन्टैक्ट होता है, आई मीन कॉन्टैक्ट, कौन से कॉन्टैक्ट की बात कर रहा हूँ मैं, ये रेल की, रेल की आपकी पटरी हो गई और ये इसका टायर हो गया। तो माय फ्रेंड्स यार ये जो उनका कॉन्टैक्ट पॉइंट रहेगा ना ये वाला, यहाँ पे आपने चिंगारी उठती हुई देखी होगी। तो ये चिंगारी किसी वजह से आती है, यहाँ पे फ्रिक्शन की वजह से आती है। अब आपको ये बात माय फ्रेंड्स यहाँ पे समझ में आई होगी। फिर यहाँ पे कहते हैं ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि आपके फ्रिक्शन की वजह से यहाँ पे हो जाती हैं। जैसे कि गाइज आपको यहाँ पे एक एग्जांपल और देता है और कहते हैं कि भाई जो आपकी माच स्टिक होती है, आई मीन माचिस होती है, उसके साइड में ऐसे होता है आपका एक यहाँ पे बिंदी बिंदी टाइप का, और इसकी तीली को अगर आप यहाँ पे ऐसे रगड़ते हो तो फिर गाइज क्या होता है, आपकी फायर यहाँ पे प्रोड्यूस होती है। अगर यहाँ पे फ्रिक्शन नहीं होगा तो आपकी फायर नहीं प्रोड्यूस होगी। तो चलो माय फ्रेंड्स अब आपको आगे कुछ और बातें बताते हैं। देखो बाकी यहाँ पे माचिस का आपको करके भी दिखा रखा है। फिर कहते हैं you might have observe that the jar of a mixture became hot when it is run for a few minutes. कहते हैं कि भाई अगर आप उन्हें कभी मिक्सी का यूज़ किया, आई मीन किसी चीज़ को ब्लेंड करने के लिए, तो वहाँ पे क्या होता है कि आपकी मिक्सी कुछ इस टाइप की रहती है माय फ्रेंड्स, आपने देखी होगी। यहाँ पे एक मोटर सी होती है ऊपर घूमने की, उसके ऊपर हम एक ऐसे जार लगा देते हैं। अब माय फ्रेंड्स आपको एग्जाम्पल मिल चुका होगा। तो यहाँ पे कहते हैं कि हम कुछ देर के लिए अगर इस मिक्सी को यहाँ पे चलाते हैं तो ये भी आपका गर्म हो जाता है। ये किसकी वजह से होता है, फ्रिक्शन की वजह से होता है। फिर कहते हैं you can cite various other examples in which friction produce heat. और ऐसे ही गाइस आप बहुत सारे और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं जहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि जो आपका फ्रिक्शन है वो हीट प्रोड्यूस करता है। फिर कहते हैं in fact when a machine is operated heat generated cause much wastage of energy. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई अगर हम कोई एनर्जी वहाँ पे लगाते हैं तो जो हीट गाइज यहाँ पे बनती है ना आपकी, ये बहुत सारी एनर्जी को क्या कर देती है, वेस्ट कर देती है आपकी।
ठीक है, तो यार गाइज यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि जो फ्रिक्शन है वो एनर्जी वेस्ट में यहाँ पे हेल्प करता है, आई मीन एनर्जी को वेस्ट करता है, इसमें हेल्प तो नहीं है, ये बुरी चीज़ है आपके लिए। फिर कहते हैं we shall discuss the ways of minimising friction in the following session. तो चलो माय फ्रेंड्स, अब जो आगे हम सेशन को डिस्कस करने वाले हैं वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि भाई जो आपका फ्रिक्शन होता है हम उसको कम कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे कहता है इंक्रीजिंग एंड रिड्यूसिंग फ्रिक्शन, कि भाई कैसे हम फ्रिक्शन को बढ़ा सकते हैं और कैसे कम कर सकते हैं। सो कहता है as you have seen in the previous session friction is desirable in some situation, कि भाई अगर आपने इस पीछे इस बात को पढ़ा भी है कि भाई फ्रिक्शन कुछ सिचुएशन में हमारे लिए बहुत ज़रूरी भी होता है। Have you ever thought why the sole of your shoes is grooved? It is done to provide the shoes better grip on the floor so that you can move safely. Similarly, the treated tires of cars, trucks and the bullocks provide better grip with a ground. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे कहते हैं कि भाई आपके जो जूते होते हैं उनके जो नीचे की सोल होती है वहाँ पे कुछ ऐसे ऐसे डिज़ाइन बने रहते हैं, या फिर माय फ्रेंड्स जो आपके टायर होते हैं उनके ऊपर भी कुछ ऐसे लाइन वगैरह डिज़ाइन होते हैं। तो माय फ्रेंड्स ये जो कुछ आपका ऐसा सीन यहाँ पे रहते हैं ना, ये इसलिए रहता है कि जो आपकी ग्रिप है ना टायर की या फिर आपकी शूज़ की ज़मीन के साथ में बहुत अच्छे से बन पाए। अगर कोई बारिश की सिचुएशन आती है तो वहाँ पे भी आप ना फिसल पाओ, ठीक है। तो माय फ्रेंड्स यहाँ पे हम फ्रिक्शन को करने के लिए ही इनका यूज़ करते हैं, तो ये बात यहाँ पे समझाना चाहता है। बाकी आप यहाँ पे इस एग्जाम्पल के अंदर इन सभी को देख भी सकते हो। तो देखो आपके ट्रैक्टर के टायर में देखो कितने बड़े बड़े इन लोगों ने ये बना रखे हैं। फिर कहते हैं we deliberately increase friction by using the brake pads in the brake system of bicycle and the automobiles, कि भाई जो आपके ब्रेक पैड्स होते हैं हम उनका यूज़ करके आपके ब्रेक सिस्टम के अंदर फ्रिक्शन को और भी बढ़ा सकते हैं। When you are riding a bicycle the brake pads do not touch the vehicle, but when you press the brake lever press pad, these pads arrest the motion of the rim due to the friction. अब माय फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी कहते हैं, बताता है कि भाई बहुत बार क्या होता है कि आपके जो ब्रेक पैड्स होते हैं वो टच नहीं करते आपके जो व्हीकल का जो व्हील रहता है उसको, बट क्या होता है जैसे ही आप ब्रेक दबाते हो तो जो लीवर होता है तो वो पैड्स क्या करते हैं, जो आपका रिम होता है ना गाइस जो घूमता है उसके जो मोशन होता है उसको वो रोक देते हैं वहाँ पे। कहते हैं you might have seen the kabaddi players rub their hands with soil for a better grip of their opponents. और आपने माय फ्रेंड्स देखा होगा कि भाई जो लोग यहाँ पे कबड्डी वगैरह खेलते हैं तो वो कबड्डी खेलते टाइम बार-बार मिट्टी को अपने हाथों से लगा के अपने अपोनेंट को पकड़ते हैं ताकि उसके जो शरीर है उसके ऊपर उसकी अच्छी ग्रिप यहाँ पे बन पाए। फिर कहते हैं gymnast apply some Coarse substance on their hands to increase the friction for the better grips. और ऐसे जो जिमनास्ट होते हैं वो भी गाइस कुछ ऐसे ही सब्सटेंस यहाँ पे लगाते हैं। फिर कहते हैं in some situations however friction is undesirable and we would want to minimize it. फिर कहते हैं कि ऐसी कुछ सिचुएशन भी रहती हैं जहाँ पे हम चाहते हैं कि फ्रिक्शन बिल्कुल भी ना हो, तो माय फ्रेंड्स यार उन सिचुएशन के लिए हमें फ्रिक्शन को कम करने की भी ज़रूरत यहाँ पे पड़ती है। फिर कहते हैं why do you sprinkle fine powder on the carrom board, कि जब आप कैरम बोर्ड खेलते हो तो वहाँ पे आप एक पाउडर डालते हो वाइट वाइट, तो माय फ्रेंड्स वो क्यों डालते हो? You might have noticed that when a few drops of oil are poured on the hinges of the door, the door moves smoothly. फिर कहते हैं कि भाई कई बार आपका जो सर्दियों में क्या होता है दरवाज़ा अकड़ जाता है, या फिर जो आपका दरवाज़ा होता है ना माय फ्रेंड्स, ऐसा कुछ दरवाज़ा होता है उसके पीछे उसके कुछ ऐसे हिंजेस होते हैं जिनको हम कब्जे भी बोलते हैं, मे बी मैंने सुना है कहीं। तो यहाँ पे जो होते हैं ना वो कई बार आपके अकड़ जाते हैं ये वाले, तो इनके अंदर अगर हम तेल डाल देते हैं तो माय फ्रेंड्स ये आपका दरवाज़ा अच्छे से खुलता और बंद होता है, ठीक है। तो माय फ्रेंड्स ये भी आपका क्या करता है यहाँ पे फ्रिक्शन को ही कम करता है। फिर कहते हैं अब bicycle and a motor mechanic use grease between the moving parts of these machines. और यहाँ पे गाइस जो आपका मैकेनिक रहता है वो भी आपके साइकिल के या फिर जो मूविंग पार्ट्स रहते हैं उनके बीच में ग्रीस डालता है। फिर कहता है in all the above cases we want to reduce friction, कि भाई जितने भी ऊपर हमने केस पढ़े हैं इन सभी में हम चाहते हैं कि जो हमारा फ्रिक्शन है वो कम हो जाए in order to increase efficiency, जिससे कि हमें ज़्यादा अच्छी एफिशिएंसी यहाँ पे मिल पाए। फिर कहते हैं व्हेन ऑयल ग्रीस और दी और graphite is applied between the moving part of the machines a thin layer is formed, there are moving surface do not directly rub against each other. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई जब हम ऑयल ग्रीस या फिर आपके ग्रेफाइट को लगा देते हैं तो मूविंग पार्ट्स के बीच में एक पतली सी लेयर बन जाती है। उस लेयर की वजह से वो जो पार्ट होते हैं ना डायरेक्टली कॉन्टेक्ट में नहीं आ पाते, बीच में वो लेयर रह जाती है। फिर कहते हैं interlocking of irregularities is avoid to great extent. और यहाँ पे जो इरेगुलरिटीज़ जो कॉन्टेक्ट में आती थी ना वो भी काफ़ी हद तक अब कॉन्टेक्ट में नहीं आती। मूवमेंट बिकेम स्मूथ, और जो आपकी मूवमेंट होती है बिल्कुल स्मूथ हो जाती है। The substance which reduce friction are called the lubricants. और यहाँ पे कहते हैं कि जो भी सब्सटेंस आपके फ्रिक्शन को रिड्यूस करने में यहाँ पे हेल्प करता है उसको हम ल्यूब्रिकेंट्स बोलते हैं। In some mechanic machines it may not be advisable to use oil as lubricant. और यहाँ पे कुछ मशीन्स के अंदर कहा भी जाता है कि भाई आप ऑयल को बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिए as a lubricant. And air cushion chosen between the moving part is use to reduce friction. और यहाँ पे बताते हैं कि भाई कई बार तो आपका जो एक एयर का कजन होता है उसका हम यूज़ करते हैं आपके मूविंग पार्ट के बीच में फ्रिक्शन को यहाँ पे कम करने के लिए। तो चलो माय फ्रेंड्स अब आपको आगे बताते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं in some machines it may not be advise to use the oil lubricant between the एंड अच्छा अच्छा गाइस ये तो पिछले वाले रिपीट कर रहा है यहाँ पे। फिर कह रहे हैं can we reduce frictions to zero by polishing surface और using a large amount of lubricant. अब यहाँ पे कह रहा है कि भाई क्या हम फ्रिक्शन को जीरो भी कर सकते हैं उसके ऊपर किसी भी चीज़ के ऊपर लुब्रिकेंट वगैरह लगा के या फिर मतलब कि बहुत सारा ऑयल लगा के। फिर कहते हैं friction can never be entirely eliminated, not surface is perfectly smooth, some irregularities are always there. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई इनका यूज़ करके भी हम फ्रिक्शन को कभी जीरो नहीं कर सकते, यहाँ पे कुछ इरेगुलरिटीज़ हमेशा आपकी बच जाती हैं। तो देखो माय फ्रेंड्स, जब हम तेल वगैरह लगा देते हैं तो क्या सीन यहाँ पे रहता है, आपकी जो सरफेस होती है ना और जो ऊपर वाली सरफेस होती है उसके बीच में आपकी ये लेयर आ जाती है लुब्रिकेंट्स वाली, ठीक है। इस वजह से आपका जो फ्रिक्शन होता है कुछ हद तक कम हो जाता है, कम्प्लीटली ख़त्म नहीं होता। तो चलो यार माय फ्रेंड्स अब आपको आगे बताते हैं और कहते हैं व्हील्स रिड्यूस फ्रिक्शन, कि भाई जो आपकी व्हील्स यानी कि पहिए होते हैं वो भी फ्रिक्शन को कम करते हैं, कैसे करते हैं वो चलो अब हम जान लेते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे कहते हैं you must have seen attached attaches and the other pieces of the luggage fitted with the rollers, कि आपने बहुत सारी ऐसी चीज़ों को देखा होगा माय फ्रेंड्स, आपकी अटैची हो गई या फिर कुछ और चीज़ें हो गई जिनके हम नीचे ऐसे टायर लगा देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कहता है you must have seen attaches and the other pieces of the luggage fitted with the rollers, कि आपने बहुत बार देखा होगा कि भाई जो आपकी अटैची रहती है या फिर माय फ्रेंड्स कोई सामान उठाने का यहाँ पे कोई चीज़ रहती है तो उसके नीचे आपको ऐसे पहिए लगे हुए दिखाई देंगे, ठीक है। कहते हैं even a child can pull such pieces of the luggage, तो यार जो ऐसे पीस आपके लगेज के रहते हैं उनको एक बच्चा भी खींच सकता है बहुत आसानी से। वाई इज़ इट सो, तो ऐसा क्यों है, लेट अस फाइंड आउट। तो चलो इसका यहाँ पे रीज़न फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे इसके लिए हमारे पास गिवन है एक्टिविटी 12.4। तो कहते हैं take a few pencils with a cylindrical in shape which are cylindrical in shape, कि आप एक काम करो कुछ ऐसे पेंसिल लो जो कि आपकी सिलेंड्रिकल हो शेप के अंदर, place them parallel to each other, फिर आप उन सभी को ऐसे पैरेलल प्लेस कर दो यानी कि ऐसे, ठीक है। फिर यहाँ पे कहते हैं, अ, place a thick book over it, उसके ऊपर फिर आप एक बहुत मोटी सी किताब रख दो ऐसे। फिर कहते हैं place a thick book over it, now push the book, you observe the pencil rolling as the book move, do you feels it easier to move the book in this way than to slide it. अब यहाँ पे कहते हैं फिर आप बुक को पुश करने की कोशिश करो तो आपको नजर आएगा कि भाई जैसे आपकी बुक आगे चलती है तो आपकी पेंसिल्स भी ऐसे घूमती हैं, ठीक है। और यहाँ पे फिर कहते हैं अगर आप इस बुक को ऐसे रख के डायरेक्टली बगैर पेंसिल के पुश करने की कोशिश करोगे तो आपको डिफिकल्टी फीस होगी और इसमें आपको बहुत ईजिली इस बुक को मतलब कि पुश कर लोगे। तो कहता है do you think that the Resistance to the motion of the book has been reduced. Have you seen heavy machinery being moved by placing logs under it? अब यहाँ पे कहते हैं कि आपने ऐसे देखा होगा कि भाई जो आपकी बहुत भारी भारी मशीनें होती हैं उनके नीचे पहले हम ऐसे पहिए लगाते हैं, फिर ही हम उनको आगे चलाते हैं, क्योंकि इसमें हमें बहुत ईजी रहता है। फिर कहता है when you are, when one body rolls over the surface of the another body, the resistance of its motion is called the rolling friction. कि भाई जब एक बॉडी किसी दूसरी बॉडी के हम उसके ऊपर रख के और फिर उसको ऐसे रोलिंग करते हुए हम आगे चलाते हैं तो उसको माय फ्रेंड्स हम यहाँ पे रोलिंग फ्रिक्शन बोलते हैं। और फिर कहते हैं रोलिंग रिड्यूसेस फ्रिक्शन, और जो आपकी यहाँ पे रोलिंग रहती है ना वो फ्रिक्शन को बहुत कम कर देती है। It is always easier to roll than to slide a body over another. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई किसी भी बॉडी को यहाँ पे रोल करना बहुत ईजी होता है स्लाइड करने के मुकाबले। फिर कहते हैं it is always easier to roll than to slide over other, that is the reason it is convenient to pull the luggage fitted with the rollers. Can you now understand why the wheels is said to one of the greatest invention of mankind? क्या अब आपको समझ में आया कि भाई जो आपका पहिया है उसको हम सबसे अच्छा इन्वेंशन यहाँ पे क्यों बोलते हैं? Since the rolling friction is smaller than the slide friction, slide is replaced in the most machinery by the rolling by the use of the ball bearings. अब यहाँ पे कहते हैं कि अब हम जान चुके हैं कि जो आपकी स्लाइडिंग रहती है उससे अच्छा आपका रोलिंग फ्रिक्शन रहता है, इसलिए माय फ्रेंड्स बहुत सारी मशीनों के अंदर आपके बेरिंग वगैरह डाल के उनके अंदर ऐसे आपकी रोलिंग वगैरह डाल दी गई है। Common examples are use of the ball bearing between the hubs and the axles of the ceiling fans and the bicycle. जैसे कि आपकी बाईसाइकिल हो गई, सीलिंग फैंस हो गई, तो वो कुछ ऐसे आपको देखने को मिलते हैं रोलिंग फ्रिक्शन जैसे। अब ये देखो, ये है माय फ्रेंड्स आपका बॉल बेरिंग, ठीक है, जो कि आपके फ्रिक्शन को बहुत कम कर देती हैं। बाकी चलो माय फ्रेंड्स अब आपको बताते हैं फ्लूइड फ्रिक्शन के बारे में। अब ये क्या चीज़ होती है। अब यहाँ पे माय फ्रेंड्स कहते हैं you know that the air is very light and thin, कि भाई आप सभी को पता है कि जो हवा होती है बहुत हल्की होती है और बहुत पतली भी होती है। Yet it exert friction force on object moving through it. अब यहाँ पे कहते हैं कि तब भी वो फ्रिक्शन लगाती है जो भी ऑब्जेक्ट उसके अंदर से पास होके गुजरता है। Similarly water and the other liquids exert force of frictions when object move through them. अब यहाँ पे कहते हैं कि इसी तरीके से जो आपका पानी होता है या फिर कोई दूसरी लिक्विड होती है वो भी फ्रिक्शन लगाती है अगर कोई ऑब्जेक्ट उसके अंदर से होता हुआ जाता है। फिर कहते हैं the common, the common name of gases and liquids is the fluids. अब यहाँ पे माय फ्रेंड्स आप सभी को कहते हैं कि साइंस के अंदर जो भी आपके यहाँ पे गैसेस होती हैं या फिर लिक्विड होती है, इन दोनों का हम कॉमन नेम यहाँ पे फ्लूइड्स बोल देते हैं, ठीक है। आई मीन इसके अंदर आपकी गैसेस भी इंक्लूड हैं और गाइस आपकी लिक्विड्स भी इंक्लूड है। सो कहते हैं So we can say that fluids exert force of frictions on objects in motion through them. अब यहाँ पे कहते हैं कि सो हम कह सकते हैं कि भाई गाइस जो आपकी फ्लूइड्स होती हैं वो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन लगाती हैं जो भी ऑब्जेक्ट उनके अंदर से पास होके गुजरता है। The friction force exert by the fluids is also called the drag. और यहाँ पे कहते हैं कि जो फ्रिक्शन फोर्स आपकी फ्लूइड यहाँ पे लगाती हैं उसको माय फ्रेंड्स हम ड्रैग भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? ड्रैग, ड्रैग, ड्रैग। आप मेरे साथ बोलना इस वर्ड को, ड्रैग। ओके, सो कहते हैं the friction force on one on an object is an fluid depends on its speed with respect to the fluid. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई जो फ्रिक्शन फोर्स यहाँ पे लगाई जाती है वो डिपेंड करती है कि भाई कितनी स्पीड में वो चीज़ आपकी आगे जा रही है। The friction force also depend on the shape of the objects and the nature of the fluid. अब यहाँ पे कहते हैं कि भाई जो आपकी फ्रिक्शन फोर्स यहाँ पे लगाई जाती है वो इस चीज़ के ऊपर भी डिपेंड करती है कि जो आपका ऑब्जेक्ट जा रहा है उसकी शेप कैसी है, उसका नेचर कैसा है और आपकी जो फ्लूइड है उसका। तो कहता है it is obvious that when objects move through fluids they have to overcome frictions acting on them. तो हम कह सकते हैं कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट अगर इनके अंदर से पास होगा तो उनको फ्लूइड्स का जो फ्रिक्शन लग रहा है उसको कम करना पड़ेगा। In this process they lose energy. तो ये इस काम के अंदर अपनी कुछ एनर्जी को लूज कर देते हैं। Efforts are therefore made to minimise friction. और यहाँ पे आपके कुछ ऐसे एफर्ट लगाए जाते हैं जो कि फ्रिक्शन को कम करने की हेल्प करते हैं। फिर कहता है so objects are given special shapes. तो इसलिए गाइस जो आपके ऑब्जेक्ट होते हैं हम उनको अलग-अलग टाइप की यहाँ पे शेप देते हैं। Where do you think scientist get hints of this special shapes. और यहाँ पे कहते हैं कि भाई आपको क्या लगता है कि जो साइंटिस्ट हैं उनको इन ऐसी जो आपकी स्पेशल टाइप की जो शेप रहती हैं उनके एग्जाम्पल आखिरकार मिलते कहाँ से हैं? फ्रॉम नेचर। तो कहाँ से मिलते हैं? नेचर से। सो कहते हैं birds and the fishes have to move about in fluids all the time. कि भाई जो आपके पक्षी होते हैं, आपकी मछलियाँ होती हैं, ये हर टाइम आपकी फ्लूइड्स के अंदर उड़ती हैं, तैरती हैं। Their bodies must have evolved to shape which would make them lose less energy in overcoming friction. तो उनकी जो बॉडी होती है बचपन से ही कुछ इस टाइप की आती है कि भाई वो क्या होती है कि जो फ्रिक्शन है ना कम लग पाए उनके ऊपर, बहुत ऐसी होती है। You read about these shapes in the class six. आपने इनके बारे में ज़्यादा क्लास सिक्स के अंदर जरूर पढ़ा होगा। Look carefully at the shape of an aeroplane. तो आप एरोप्लेन की यहाँ पे जो शेप रहती है उसको देखने की कोशिश करो। Do you find any similarity in its shape that of the bird. क्या आपको इसकी शेप के अंदर और इस बर्ड की शेप के अंदर कोई सिमिलैरिटी यहाँ पे नज़र आ रही है? In fact all vehicles are design to have shapes which reduce fluid friction. अब यहाँ पे कहते हैं कि कोई भी आपका व्हीकल हुआ इसी टाइप से बनाया जाता है कि उसके ऊपर जो यहाँ पे फ्लूइड फ्रिक्शन लग रहा है वो कम हो जाए, ठीक है। बाकी माय फ्रेंड्स यहाँ पे कीवर्ड्स मैं आपको एक बार बोल के बता देता हूँ, अगर आपको किसी कीवर्ड का मतलब यहाँ पे समझ में अभी भी नहीं आ रहा है तो आपको वीडियो को दोबारा देखने की ज़रूरत है। यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स आपके पहले वाले पार्ट के अंदर भी हो सकते हैं, लेकिन आपको तब भी समझ में नहीं आ रहा तो मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। बाकी इंस्टाग्राम पे भी मेरे से अपने डाउट्स को पूछ सकते हो। तो यहाँ पे आपके जो कीवर्ड्स रहने वाले हैं वो है ball bearing, drag, fluid friction, friction, उसके बाद interlocking, lubricants, rolling friction, sliding friction और स्टैटिक फ्रिक्शन। तो माय फ्रेंड्स मैं आई होप कि आप सभी को इन सब के बारे में पता ही होगा और आगे आपकी एक्सरसाइज भी आपको देखने को मिल जाएगी, तो आप इनको खुद से ट्राई कर सकते हो। हमारा चैप्टर माय फ्रेंड्स यहाँ पे एंड हो जाता है और नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अगर आप सबसे पहले देखना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना और बेल नोटिफिकेशन को माय फ्रेंड्स ऑल पे सेट कर लेना। बाकी अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक जरूर करना और अगर आपको अच्छी नहीं लगी है तो गाइज आपकी मर्जी है, करो या ना करो। एंड माय फ्रेंड्स इस वीडियो को याद से अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर जरूर से कर देना, जिससे कि उनकी हेल्प हो पाए और वो भी घर बैठे बैठे स्टडी कर पाए। तो आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में बहुत जल्द ही, तब तक के लिए माय फ्रेंड्स बाय।